हेई गाईज आनन्द हेयर और आज हम अंबोक्स करने वाले है Realme X3 Super Zoom जो की एक flagship लेवल का फोन है और काफी अच्छा competitor है अपनी market में तो इसके बोक्स के पीछे हमें देखने को मिल जाता है इस Snapdragon 855+, 120Hz की डिस्प्लेइ, 64MP का AI-Code कैमरा, 32MP प्लस 8MP की selfie उसी के साथ में 12GB 256GB की वेरियंट देखने को मिल जाता है हमें और यह काफी अच्छा smartphone है तो चले इसे करते हैं बोक्स उसी के साथ में अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इससे मुझे काफी motivation मिलती है तो बोक्स खोलते हमें TPU case देखने को मिलता है और उसी के साथ में user manual उसी के साथ में USB-C type cable और साथ में SIM ejector tool भी देखने को मिल जाता है तो गाइस यह है Realme X3 Super Zoom का charger जो की Super Dart Charger बोलती है Realme से 30W की पास charging के साथ सपोर्ट करता है यह और बैटरी के बारे में बात करू तो 4200 mAh की बैटरी देखन को मिल जाती है तो चलिए गाइस रखते हैं से साइड में और यह है हमारा Realme X3 Super Zoom तो चलिए करते हैं से बूट उससे पहले मैं आपको इसकी covering हटा के बता देता हूं यह phone कैसा दिखता है तो चलिए कर लेते हैं से अनकवर और आपको दिखाता हूं कि यह phone कैसा दिखता है त जो की 399 PPI की स्क्रीन है उसे के साथ IPS LCD डिस्पले पैनल देखने को मिलता है और इसमें हमें 120 हर्ट्स का सपोर्ट भी देखने को मिलता है और इसकी dust sensitivity देखेंगे PUBG on करके कैसी रहती है तो गाइस ओर बात करें इसकी physical overview की बरे में तो नीचे की तरफ हमें देखने को मिल जात है हमें अपना power button और मैं आपको बता देना चाता हूं गाइस की power button पर हमें इसमें fingerprint देखने को मिलता है साइड में हमें plastic finish देखने को मिलती है जो की काफी अची matte finish दी गई है उपर की तरफ आप देख पा रहे होंगे कि noise cancellation mic हमें देखने को मिलता है और side में हमें देखने को म मिलती है तो guys यह है हमारा realme x3 super zoom जो की तो guys देख पा रहे होंगे इसमें काफी सारे shades हमें देखने को मिलते हैं और personally मुझे काफी अच्छा look लगा इसका और इसका look realme x50d से काफी मिलता जुलता है और guys realme के सारे points की look same देखने को मिल जाते हैं नीचे की तरह हमें realme branding देखने को मिलते हैं उसी के साथ में हमें कुछ triangle shapes के हमें देखने को मिल जाते है shapes इसमें तो पीछे हमें 4 cameras देखने को मिलते हैं जिसमें main camera 64 megapixel का उसी के साथ में ultra wide lens 8 megapixel का और हमें देखने को मिल जाता ह इसमें 8MP का टेली फोटो लेंज उसी के साथ में हमें देखने को मिल जाता है 2MP का मैक्रो जो कि हमें समझ नहीं आता कि 2MP का मैक्रो इस फ्लैक्शिफ फोन में क्या कर रहे हैं तो गैस यह थी इसके बैक कैमरा की कुछ स्पेसिफिकेशन उसके साथ में इसकी फर्स्ट लूक आप देख पा रहे होंगे यही है रियल्मी X Super Zoom जो कि एक काफी अच्छा प्रेमियम फोन रियल्मी की तरफ से देखने को मिलता है और इसका पैकेज यही है complete तो इसके प्रोसेसर के बारे में बात कर लेता हूँ हमें इसमें देखने को मिल जाता है मैं आपको इसकी कुछ और स्पैसिफिकेशन बता देता हूँ तो इसमें हमें देखने को मिल जाता है फ्रेंट कैमरा वो भी 32 मेगा पिक्सल का उसी के साथ में 8 मेगा पिक्सल का हमें अल्ट्रा वाइड लैंस भी देखने को मिल जाता है तो गैस यह थी कि Realme X3 Super Zoom का कुछ कंप्लीट सा पैकेश तो भाई इसके N2 2 score भी मैं आपको दिखा दूँगा उससे पहले कि इसकी चीन देख सकते हैं आप काफी अच्छी खासी चीन है इसमें जो कि 40,000 के फोन में मेरे ख्याल से जस्टिपाइड नहीं है तो गैस देख सक देखते हैं यही है Realme X3 Super Zoom जो कि एक काफी अच्छा flagship phone है और काफी जल्द इंडिया में भी देखने को मिलेगा तो गैस इसके launch event के बारे में बात कर ले तो हम इस देखने को मिल सकते है 26 को जो कि इंडिया में जल्द की launch होने जा रहा है तो इसका fingerprint के बारे में बात कर लेते तो इसका face lock भी काफी responsive है तो guys आप देख सकते हैं मेरे face सामने आते ही पड़ी जल्दी खुल जाता है यह तो चलिए guys यह इसकी कुछ specific questions है उसके साथ मैं N22 score मैं आपको इसका दिखा दूँ है जिससे की आपको पता चल जाए लेकिन इसके पहले ही मैं बता दू कि N22 run किया तो इसमें 5 lakh के करीब score आया था मैं इसमें एक बार और रन करके दिखा दूँ है जिससे की आपको भी बता चल जाए तो guys इसके weight के बारे में बात करो तो 206 grams की weight देखने को मिल जाती है जो कि काफी ठीक phone है मेरे हिसाब से 4200 mAh की battery भी देखने को मिल जाती है जो कि ठीक ठाक बैटरी है 120 hertz पे 4200 mAh मेरे ख्याल से काफी लंबी नहीं चलेगी तो इसका battery test भी हम जल्दी लेके आएंगे आपके लिए जिससे की आपको पता लगे कि ये phone क्या कमाल कर सकता है तो guys इसमें main features के बारे में बात करो तो 64 megapixel 855 plus और साथ में इसके front में 32 plus 8 megapixel देखने को मिलता ह है तो इसका touch काफी responsive है आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल मखन की तरह चल रहा है 120 hertz का यही पायदा है तो Poco की तरफ से भी हमें 120 hertz की display देखने को मिलती है उसी की तरह है इसका same response है तो चलिए guys इसका Android दिखा देता हूं तो इसमें हमें देखने को मिल जाता है 5,5,360 100 का score चो कि यह काफी अच्छा score है flagship phone के लिए तो चलिए guys ओन कर लेते हैं PUBG Mobile जिससे कि आपको थोड़ा सा मैं बता दू कि कैसी चलती है इसमें PUBG और क्या इसमें हमें देखने को मिल जाती है settings तो इसमें max settings के बारे में बात करो तो HDR extreme देखने को मिल जाती है तो आज की वीडियो के तिल दन बाई